बलेवुड एक ट्रेस श्री देवी का हार्ट अटैक से निदन हो गया है फिल्म इंडिस्ट्री में श्री देवी का 50 साल लंबा करियर रहा है श्री देवी के बड़े फैंसन दीप मालानी ने के लिए कुछ समय पहले आरजे आलोक से एक सक्लूसिव बात की थी और एक ट्रेस की लाइफ से जुड़ी कई अनसुनी बातें शेयर की थी डालते हैं उन पर एक नजर तीन दशकों तक एक साथ तीन तीन फिल्म इंडिस्ट्री में नमबर वन ये हैं श्री देवी सत्तर 80 और 90 के दशक तक श्री देवी ने तमिल, तेलगू और हिंदी इंडिस्ट्री में नमबर वन की पोजीशन बर करार रखी मल्यालम फिल्म इंडिस्ट्री में 1977 में श्री देवी नमबर एक पर थी उसके बाद एक लंबे ब्रे के बाद जब श्री देवी ने इंगलिश विंगलिश से वापसी की तो भी उन्होंने शानदार काम किया उनकी आखरी रिलीज फिल्म मॉम थी श्री देवी अपने जमाने की इकलोती एक ट्रेस थी जिन्होंने फिल्म की फीस एक करोड से भी ज्यादा ली श्री देवी की तीन ऐसी फिल्मे हैं जो की अभी तक रिलीज नहीं हुई है उनमें विनोध खना और रिशी कपूर के साथ गर्जना तो बन कर तैयार है जब ठी विनोध खना, संजेद धंत, रजनी कांत और मादवी दिक्षित के साथ जमीन फिल्म आधी कम्प्लीट हुई थी अमिताब बच्चन, कमल हासन और जयाप्रदा के साथ खबरडार ठंडे बस्ते में चली गई श्री देवी ने सद्मा, 1983, चांदनी, 1989, गर्जना, 1990, ख्षाक्षणम, तेलगू, 1990, फिल्मों में गाने भी गाय थे कई लोगों को लगता है कि श्री देवी की पहली हिंदी फिल्म जूली थी जिसमें उन्होंने लक्षमी की छोटी बहन का रोल ने भाया था जबकी सच यह है कि उन्होंने जूली से पहले भी एक हिंदी फिल्म की थी जिसका नाम रानी मेरा नाम था इस फिल्म में श्री देवी नहीरोईन के बचपन का रोल किया था